किसी गाउं में एक साधू रहता था, वह जब भी नाचता था तभी बारिस होती थे, इसलिए गाउं के लोगों को जब भी बारिस के जरूरत होती तभी ये लोग उस साधू के पास जाते और उसे अनुरोद करते कि वह नाचे और जब वह नाचने लगते तो बारिस जरूर ह कुछ दिनों बाद चार लड़के सहर से गाउं में घुमने आये जब उन्हें यहाँ बात पता चली कि किसी साधू के नाचने से बारिस होती है तो उन्हें यकिन नहीं हुआ सहरी पढ़ाय लिखाई के घुमन में उन्होंने गाउं वालों को चुनोती दे दी कि अगर हम भी नाचेंगे तो बारिस होगी अगर हम हमारे नाचने से बारिस नहीं हुई तो साधू के नाचने से भी बारिस नहीं होगी अगले दिन सुभा सुभा गाउं वाले उन चारों लड़कों को लेकर साधू के कुटिया के पास पहुँचें गाउं वालों ने साधू को सारी बातें बताई फिर वह लड़कों ने नाचना सुरू किया पहले लड़के ने नाचना सुरू किया आधा घंटा भी दिया फि बाकी दोनों लड़कों ने भी ऐसा है किया, पर बारिस नहीं हुए, अब साधू की बारिस थे, उसने नाचना सुरू किया, एक घंटा बित गिया, पर बारिस नहीं हुए, साधू फिर भी नहीं रुका, वहां नाचता ही रहा, नाचते नाचते दो घंटे बित गे, पर बार पर साधू तो रुपने का नाम ही नहीं ले रहा था, धीरे धीरे साम ढ़लने लगी कि तभी बादलों की गड़गड़ा हट सुनाई दी, वहाँ थोड़ी देर बाद जोरोंस की बारिस होने लगी, यहाँ देखकर चारों लड़के दंग रह गए और तूरंथ साधू से छमा मागी, फिर चारों लड़कों ने साधू से पूछा, बाबा भला ऐसा क्यूं कि हमारे नाचने से बारिस नहीं हुई और आपके नाचने से बारिस हो गई, साधू ने उत्तर दिया, जब मैं नाचता हूं तो दो बातों को हमेसा ध्यान रखता हूं, पहली बात, मैं यहाँ सोचता हूं कि अगर मैं नाचूंगा तो बारिस को होना ही पड़ेगा, और दूसरी यहाँ कि मैं तब तक नाचूंगा जब तक कि बारिस ना हो जाए, सफलता पाने में भी यही गुण विद्मान होता है, वहाँ जिस काम को भी करते हैं, उसमें उन्हें सफल होने का पूर करनी है, तो इस साधू की तरह ही अपने लच्छे को प्राप्त करना होगा, अगर यह कहानी से आप कुछ सीखे तो जरू लाइक, सेर, कमेंट कर दिजेगा